बार IIT Madras आपका एग्जाम कंडक्ट कराने जा रहा है और पोर्शन को मिस कर रहे हो तो बहुत कम समय में बहुत तेज करने की कोशिश करें। 165 मार्क्स स्कोर करने पड़े होते हैं to grab a seat in IIT. जानने की कोशिश करेंगे हम इस वीडियो में कि IIT Madras का mindset है क्या। Hello everyone, welcome back to Rankers. JEE Advanced की प्रिपरेशन आप अच्छे से कर रहे होगे। इस बार IIT Madras आपका एग्जाम कंडक्ट कराने जा रहा है और सेम IIT Madras 2017 में भी आपका JEE Advanced conduct कराया था। अब ये जानने की कोशिश करेंगे हम इस वीडियो में कि IIT Madras का mindset है क्या, वो paper की डिफिकल्टीज को कैसे मेंटेन करता है, कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस उसने पूछे हैं, या फिर पास्ट ट्रेंड की हम बात करेंगे कि 2017 में जो paper आया था वो कितने मार्क्स पे कितना रैंक बना था जिससे हमें एक कॉलेज मिल जाए, हमें IIT में कॉलेज मिल जाए, वो हमें मार्क्स बता दो जो 2017 में बच्चों ने लाया था। सारी चीज़ें हम देखेंगे इस वीडियो में, तो आइए स्टार्ट करते हैं फ्रॉम वेरी बिगिनिंग। तो भाई JEE Advanced 2017 में एक बार फिर IIT Madras ने एग्जाम कराया था। उसके बाद अब 2024 में जो आप एग्जाम देने जा रहे हो उस एग्जाम को कराने जा रहा है। अगर बात करें टोटल मार्क्स उस वक्त कितने हुए करते थे, 366 मार्क्स का paper हुआ था। आपको सभी लोगों को पता है JEE Advanced का जो मार्क्स है ये वेरी करता रहता है। अगर हम डिफिकल्टी लेवल की बात करें, जो केमिस्ट्री था वो हार्ड पूछा गया था, मॉडरेट टू हार्ड पूछा गया था। मैथ्स की बात करें तो मॉडरेट ही paper था, फिजिक्स की बात करें तो मॉडरेट ही paper था। मेरा आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप एग्जाम जाने से पहले 2017 का ऑफिशियल JEE Advanced की वेबसाइट से paper उठाना और इसे एज अ मॉक अटेम्प्ट करना डेफिनेटली बहुत ज़्यादा आपको बूस्ट करेगा आपके प्रिपरेशन को और आपको mindset समझने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होने जा रही है। अगर हम वेटेज की बात करते तो इलेवन से सिर्फ और सिर्फ 40% वेटेज पूछा गया था और अगर हम ट्वेल्थ की बात करते हैं तो ट्वेल्थ से 60% क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो IIT Madras का mindset समझो कि भैया ट्वेल्थ पे आपको ज़्यादा फोकस करना, इवन IIT Madras की नहीं, मैक्सिमम टाइम्स JEE Advanced में जो ज़्यादा पोर्शन पूछा गया है वो ट्वेल्थ का ही पोर्शन पूछा गया है। तो अगर अभी भी आप ट्वेल्थ का पोर्शन को मिस कर रहे हो तो बहुत कम समय में बहुत तेज करने की कोशिश करें। चलिए अब बात करते हैं भाई सबसे ज़्यादा टॉपिक्स, जहां से सबसे ज़्यादा मार्क्स आए वो कौन-कौन से टॉपिक्स थे। कुछ ही टॉपिक्स के नाम बताएंगे जिससे बहुत ज़्यादा पूछा गया। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड से आप देखो 20 नंबर के सवाल पूछे गए। मैं पूरे इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ एक चैप्टर की बात कर रहा हूँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, जिससे 20 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए थे। केटीजी एंड थर्मोडायनेमिक्स से 13 नंबर के सवाल पूछे गए। रोटेशंस अगर हम बात करें तो 17 नंबर के सवाल पूछे गए थे।
अगर हम बात करते हैं केमिस्ट्री में तो केमिकल बॉन्डिंग से अकेले 22 नंबर का सवाल पूछा गया। Alkyl halide, alcohol and ether, इसका रिएक्शन मैकेनिज्म पूछा गया, 11 नंबर टोटल मार्क्स यहाँ से पूछे गए। एरोमेटिक कंपाउंड्स की बात करें तो 9 नंबर यहाँ से भी आपको देखने को मिला। एंड कार्बोनिल कंपाउंड से 10 number, solution and colligative property से भी आपको 7 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिले। अगर हम ये मैथ्स की बात करते हैं तो लिमिट कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी से 20 नंबर का सवाल, सिर्फ और सिर्फ अकेला डेफिनेट इंटीग्रेशन से 15 नंबर का सवाल, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट जो कि आपका फेवरेट है 14 नंबर का सवाल, वेक्टर एंड थ्री डी से 9 नंबर का सवाल, इवन कोनिक सेक्शन से भी 9 नंबर का सवाल पूछा गया था, प्रोबेबिलिटी से 7 नंबर का सवाल, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से 6 नंबर का सवाल। आप यहाँ पे कोनिक सेक्शन भी अगर ऐड करो तो कोनिक सेक्शन से भी अकेले 9 नंबर का सवाल पूछा गया था। तो ये है भाई कि कितने सबसे ज्यादा ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जो कि IIT Madras ने इसे सेलेक्ट किया और इससे ही ज्यादा क्वेश्चंस पूछे, तो यहाँ पे मैंने दिखाया। तो अगर आप इन टॉपिक्स को मिस कर रहे हो तो डेफिनेटली आप इन पे भी एक बार जरूर फोकस करना और इन टॉपिक्स को भी काफी अच्छा करना, क्योंकि अगर आप यही मार्क्स जोड़ोगे तो डेफिनेटली एक हैंडसम मार्क्स हो जाता है जिसके थ्रू आपको कॉलेज मिलने के ज्यादा चांसेस होते हैं। अब आगे हम बात करने जा रहे हैं भाई कि ऐसा कितना मार्क्स मैं लेके आऊं कैटेगरी वाइज कि भैया ये सिक्योरिटी हो जाती IIT Madras के समय पे 2017 में मैं कितना मार्क्स लेके आया होता, 307, ये जो paper था आपका 366 मार्क्स का था, इसमें से मैं कितना मार्क्स लेके आ जाऊं कि भैया मुझे कॉलेज मिल जाए। तो आइए इसे भी देखेंगे और साथ ही साथ में ये भी देखेंगे 2023 में सेम कॉलेज के लिए कितना मार्क्स हमें चाहिए था। आइए एनालाइज करते हैं। अगर हम कैटेगरी रैंक की बात करें यहाँ पे तो ये सबसे पहला हम देखते हैं ओपन कैटेगरी और ये जिसे हम सीआरएल भी बोलते हैं। हम ध्यान से समझना, 2017 में 14,301 रैंक तक देखो आपको IIT में कॉलेजेस मिल जाते हैं। बहुत अच्छे IIT और बहुत अच्छे ब्रांच की बात नहीं कर रहा हूं मैं, एक मिनिमम रिक्वायरमेंट की यहाँ बात कर रहा हूं। तो अगर आप 2017 में IIT Madras के हिसाब से paper देते तो आपको 165 मार्क्स स्कोर करने पड़े होते हैं to grab seat in IIT, अगर आप जनरल कैटेगरी को हो। और वहीं पे अगर आप 2023 की बात करें, जस्ट इसके पहले जिसे IIT गुवाहाटी ने कंडक्ट कराया था एग्जाम को, तो आप देखोगे 111 नंबर में ही 14,000 रैंक बन जा रहा था, 111 नंबर में भी आपको मिल जाता। और इतना ही नहीं, अगर आप IIT बॉम्बे की बात करते हैं जो इसके पहले एग्जाम कराया था आई थिंक 2022 में, तो इससे भी कम मार्क्स 190 नंबर पे भी आपके यहाँ पे IIT मिल जाती। तो टोटल डिफिकल्टी की बात हो रही है, तो कहने का मतलब यहाँ पे paper इजी रहा होगा जिसके वजह से सबके ही ज्यादा मार्क्स आए, जिसके वजह से रैंक में ये डिफरेंस आया। यहाँ पे paper थोड़ी कठिन रहा होगा, जब बॉम्बे बनाया तो और paper टफ था, तो इस चीजों की वजह से भाई ये जो मार्क्स हैं वेरी करते हैं। बट स्टिल 2017 के बाद 2024 में IIT Madras कंडक्ट कर रहा है, तो ये डिफरेंस आपको बेटा देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करते हैं भाई सेम ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस 2019 के बाद ही इंट्रोड्यूस हुआ था, 2017 में कुछ भी नहीं था। तो 2023 के डेटा से ही काम कर लो कि भाई 104 नंबर कम से कम होता तो 2500 रैंक आपका बनता, तब आपको IIT में कॉलेज मिल जाता। इससे नीचे कोई भी सवाल 2023 में नहीं था एटलीस्ट। अब बात करते हैं भाई हम 2017 में ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी में अगर आप 133 उस वक्त मार्क्स पाए होते तो आपका रैंक बनता 5901, जिसपे आपको गारंटीड IIT का कॉलेज मिलता। और अगर हम बात करें अभी के सिचुएशन की, तो आप इक्यानवे नंबर पाए होते इसके पिछली बार में, तो आपका 6000 रैंक बनता, तो डेफिनेटली आपको भी यहां से कॉलेज मिलता। 91, 133 कितना ज्यादा ह्यूज डिफरेंस, अप्रॉक्स 42 मार्क्स का डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है जब IIT Madras और IIT गुवाहाटी कराए। और अगर यही IIT बॉम्बे कराए होता तो ये जो इसको 91 वहाँ पे है वो आई थिंक 78 80 मार्क्स पे भी आपको मिल गया था 2000 अगर 22 की हम बात करते तो। ये ह्यूज डिफरेंस आ रहा है जब हम बात कर रहे हैं मद्रास और यहाँ पे जो IIT गुवाहाटी ने 2023 में एग्जाम कराया था। बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी में अगर आप बानवे नंबर पाते 2017 में तो आपका 2500 रैंक बनता, आपको कॉलेज मिलता, और सेम इकसठ नंबर पे ही आपको कॉलेज यहाँ पे मिल जाता। तो काफी ज्यादा डिफरेंस अगर आप देखोगे कॉलेज पाने में, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं भाई एसटी कैटेगरी की, तो 45 नंबर 2023 में पाए होते तो 1500 रैंक बनता जिस पे आपको कॉलेज मिलता। बट अभी क्या है, जब 2017 में आपने एग्जाम दिया होता तो अगेन ये डिफरेंस 70 मार्क्स आपको ले आना होता, आपको 1500 नंबर 1501 रैंक लाने के लिए, यहाँ पे जीरो वन नहीं है, है ना, 1501 रैंक आपको मिलता 69 पे, तो आपको डेफिनेटली एक IIT का कॉलेज मिलता। ये वीडियो काफ़ी यूजफुल है। अगर IIT Madras paper बनाता है तो आप कोशिश करो बढ़िया तरीके से पढ़ाई करने की, paper थोड़ा इजी रहेगा तो आपको मार्क्स भी वहाँ पे ज़्यादा स्कोर करना रहेगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। कोई भी काउंसलिंग रिलेटेड सर्विसेज के लिए कि भाई IIT में मैं कैटेगरी वाइज मेरा कितना रैंक आ जाए, क्या है, सारी चीज़ें आपको R C S dot my rankers dot com पर मिल जाती हैं। अगर आप नए हो तो इस टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन तो एक बार कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you very much.